Hello students, welcome to Little Zoologist. इस lecture में मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ class 9 science का chapter number 13, why do we fall ill, यानी कि हम बीमार क्यों पड़ते हैं। आपको कुछ रीज़न तो पता होंगे कि हम किन किन कारणों से बीमार पड़ते हैं, पढ़ सकते हैं। ज़्यादा डिटेल में आपको इस चैप्टर में पढ़ने को मिलेगा। देखो, इन जनरल आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए कि हम बीमार क्यों पड़ रहे हैं, क्या-क्या कॉजेटिव organisms हैं, कितने टाइप की बीमारियां होती हैं। ये बेसिक सी चीज़ें जो आपको पता होनी चाहिए। सो ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है एंड एग्जाम में भी इससे क्वेश्चन बनते ही हैं, आराम से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो आपको क्या करना है, बस lecture पूरा एंड तक देखना है। कोई डाउट रहता है या आपको किसी भी सब्जेक्ट में हेल्प चाहिए या कोई थोड़ी सी गाइडेंस चाहिए तो आप मुझे रीच आउट कर सकते हो डिस्कॉर्ड पर, टेलीग्राम पर, इंस्टाग्राम पर, मेल कर दो या कमेंट कर दो। सभी की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई है। अब देखो ये क्वेश्चन है, हम बीमार पड़ क्यों रहे हैं और why do we fall ill. इस क्वेश्चन का आंसर देने से पहले हमें ये भी तो पता होना चाहिए, इसका आंसर अगर हम एक्सप्लोर करेंगे तो सबसे पहले हमें ये तो पता हो कि बीमारी क्या है। हमें ये पता नहीं कि बीमारी क्या है, हम पहले ढूँढने लग गए कि हम बीमार पड़ क्यों रहे हैं। कोई लॉजिक नहीं बनता इस चीज़ का। तो पहले आपको ये समझना होगा कि इल का मतलब क्या होता है, ऐसे कौन से लोग हैं जो इस कैटेगरी में फॉल करते हैं। ठीक है, बीमारी को समझने से पहले आपको ये समझना होगा कि भाई हम नॉर्मल कब हैं, हम ठीक कब हैं। जब हम ठीक होते हैं उस कंडीशन को क्या बोला जाता है, उस कंडीशन को बोला जाता है हेल्दी कंडीशन। बोलते हैं ना कि अपनी health का ख्याल रखो, यानी कि अगर आपकी health ठीक है तो आप ठीक हो, health ठीक नहीं है तो आपको कोई प्रॉब्लम है। ठीक है, इसकी डेफिनेशन देख लो, जो डब्ल्यू एच ओ ने दी है वो इंपॉर्टेंट है, बाकी इन जनरल जो डेफिनेशन है वो भी आप लिख सकते हो। Health is a general condition of a person's mind and body. Health क्या है, किसी भी पर्सन के माइंड की एंड बॉडी की जनरल कंडीशन है, यानी कि नॉर्मल कंडीशन है। ठीक है, आप नॉर्मली वर्क करते हो, ठीक है, आपको कोई काम करना, मल्टीटास्किंग करनी है, नॉर्मली कर पा रहे हो, लेकिन आप सही से नहीं कर पा रहे, आपको कोई टेंशन है, ठीक है, आपको कोई प्रॉब्लम है, चोट वगैरह लग गई है, तो आप नहीं कर पाओगे ना। तो मैं क्या बोलूँगा कि आप क्या हो, अनहेल्दी हो इस समय, समझ रहे हो, इतनी चीज़ क्लियर है। बाकी जो डब्ल्यू एच ओ ने डेफिनेशन दी है वो तो है ही इंपॉर्टेंट। अब आप बोलोगे सर डब्ल्यू एच ओ क्या है, डब्ल्यू एच ओ की फुल फॉर्म है वर्ल्ड health ऑर्गेनाइजेशन। इसके बारे में डिटेल में मैं फिर, फिर कभी बताऊंगा, अभी बस इतना ही याद कर लो। ठीक है, इनके अकॉर्डिंग क्या है, health is a state of physical, mental and social wellbeing of a person. Health क्या है, जब कोई पर्सन फिजिकली ठीक हो, फिजिकली से तो आप समझ ही सकते हो, चोट वगैरह ना लगे, कोई डिजीज कंडीशन ना हो, ठीक है। मेंटली से मतलब है कि कोई मेंटल प्रॉब्लम ना हो, सपोज कि डिप्रेशन में ना हो वो पर्सन, या फिर, अ, टेंशन वगैरह ना हो, ऐसी चीज़ें, ठीक है। एंड सोशल वेलबींग से मतलब है ये कि जैसे कि आप ये समझो कि क्रिमिनल्स वगैरह होते हैं, अब क्रिमिनल्स को क्या करा जाता है, जनरली सोशली आउटकास्ट कर देते हैं, ठीक है। जैसे ही लोगों को पता चलता है भाई ये जेल से होकर आया, लोग ना थोड़ा अवॉइड करना चालू कर देते हैं उस पर्टिकुलर पर्सन को कि हमें इससे बात ही नहीं करनी, हम इस इससे कांटेक्ट ही नहीं रखेंगे क्योंकि ये ठीक नहीं है, ठीक है। क्यों ठीक नहीं है? क्योंकि वो सोशली ठीक नहीं है, सोशली हेल्दी नहीं है वो, समझ रहे हो? तो ये है इसका मतलब। इतनी चीज़ क्लियर है। एग्जाम में अगर आएगा तो आपको ये डेफिनेशन लिखनी है। वन और टू वन मार्क की क्वेश्चन जो डेफिनेशन है वही आती है, टू मार्क्स में मुश्किल ही लगता है, अगर आएगा तो फिर आपके लिए तो और भी अच्छा है। वर्ल्ड health डे सात अप्रैल को मनाया जाता है। इसका काम क्या है, क्यों मनाया जाता है? ताकि लोगों को अवेयर किया जाए कि वो हेल्दी रहें, Disease free रहें, कैसे रहें, ये सारी चीज़ें बताई जाती हैं, ठीक है। बाकी ये सारी चीज़ें तो आपको पता ही है, ये मैंने आपको एक्सप्लेन ही कर दिया ये पॉइंट की health की डेफिनेशन क्या है, फंक्शन कर पाए फिजिकली, मेंटली एंड सोशली, ठीक है। बाकी अब अगर कोई फिजिकली फिट नहीं है तो फिर उसको ठीक करा जाएगा, ठीक है। अब कैसे ठीक किया जा सकता है? एक तो लाइफस्टाइल है, लाइफस्टाइल चेंज करने से ही बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। आपको ये जान के हैरानी होगी, आज के टाइम पे ज़्यादातर लोगों को जो मेन प्रॉब्लम है ना वो लाइफस्टाइल Disease की प्रॉब्लम है। लाइफस्टाइल Disease क्या होती हैं कि ऐसी Disease जो लाइफस्टाइल में चेंज की वजह से आ जाती हैं, जैसे डायबिटीज़ हो गया या ओबेसिटी हो गया। ओबेसिटी का सिंपल मतलब है मोटापा। अब आप एक्सरसाइज नहीं करोगे तो मोटापा होगा ही, ठीक है। आप खाना खा रहे हो ठीक है, लेकिन एक्सरसाइज एक्सरसाइज नहीं कर रहे हो तो मोटापा हो जाएगा। तो एक्सरसाइज करना ज़रूरी है, प्रॉपर स्लीप तो लेना ही है। प्रॉपर स्लीप लोगे तो थोड़ी टेंशन कम होगी, फ्रेश रहोगे, ठीक है। रिलैक्सेशन भी होना चाहिए, समझ रहे हो? तो ऐसे बचा जा सकता है। बाकी अगर मान लो कोई बैक्टीरिया या किसी भी माइक्रो organisms और पैथोजन की वजह से प्रॉब्लम है तो फिर उसे ट्रीट किया जा सकता है, उसको किल करके किया जा सकता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें। अब health के फ़ायदे क्या हैं, ये तो देखो मुझे लगता नहीं है मुझे बताने की ज़रूरत पड़ेगी, फिर भी बता देता हूँ कि health के क्या-क्या फ़ायदे हैं। अगर गुड health होगी तो आप वर्क एफिशिएंटली कर पाओगे, ठीक है, कई सारी एक्टिविटी आसानी से कर पाओगे, ठीक है। जो सोशल एंड मेंटल प्रेशर होता है उससे आप कॉप कर पाओगे, यानी कि अगर आप सोशली आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप आसानी से झेल जाओगे, लेकिन अगर आप फिजिकली फिट नहीं हो तो आपको बहुत प्रॉब्लम होने वाली है, ठीक है। बाकी फिर ये है कि गुड health के क्या फ़ायदे हैं कि आप फिजिकली फिट रहोगे, सोशल एनवायरनमेंट भी आपका ठीक रहेगा, गुड लुकिंग हो गए आप, ठीक है। इकोनॉमिक कंडीशन भी आपकी इवेंचुअली ठीक हो ही जाएगी अगर आप फिजिकली फिट हो, पढ़ाई लिखाई अच्छे से करते हो, हार्ड वर्क कर रहे हो और मैं कहूँ स्मार्ट वर्क कर रहे हो तो आपको पैसा मिलेगा ही, आपकी इकोनॉमिक जो कंडीशन है वो भी ठीक हो जाएगी एक समय के बाद। स्टार्टिंग में होगी प्रॉब्लम लेकिन एक समय के बाद सब ठीक हो जाएगा, ठीक है। आपका लाइफस्टाइल एक्टिव रहेगा, लोगों की नज़रों में आओगे कि ये देखो ये कितने अच्छे हैं, है ना, ऐसा होता नहीं है, लोग आपको एडमायर करने लगेंगे, ये सारी चीज़ें हैं।
Good physical and social environment include clean surrounding. अब गुड फिजिकल और सोशल एनवायरनमेंट में क्या होगा, आसपास की जो सराउंडिंग है वो बिल्कुल क्लीन हो, ठीक है, सैनिटे गुड सैनिटेशन हो, जो गार्बेज का डिस्पोजल हो प्रॉपर हो, जो क्लीनिंग जो वाटर है वो काफ़ी क्लीन हो, ठीक है। आस मतलब की बात यह है कि आसपास की जो चीज़ें हों बिल्कुल साफ़ सुथरी हों, कोई ऐसा इधर उधर फैलाव ना हो, ठीक है। गुड इकोनॉमिक कंडीशन से मतलब क्या है कि भाई जॉब अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही हैं। अब जॉब अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही हैं तो आप अर्निंग करोगे, अच्छा खासा पैसा आएगा, तो पैसा आएगा तो आप इवेंचुअली सब ठीक रहेगा ही। आप फिर बाहर जाओगे, पार्टी करने जाओगे, खाना पीना खाओगे, ऑब्वियस सी बात है ये सारी चीज़ें, ठीक है। लेकिन उस चक्कर में हेल्थी लाइफस्टाइल मत भूल जाना अपना, ठीक है। न्यूट्रिशियस फूड वगैरह खाओगे, ये सारी चीज़ें हैं। Personal and community issue both matters for health. Health में क्या है, Personal and community issue दोनों मैटर करते हैं, ठीक है। मान लो अगर आपको कोई पर्सनली प्रॉब्लम है तो ऑब्वियस सी बात है आप फिर अनहेल्दी रहोगे। लेकिन community में कोई प्रॉब्लम है, जैसे कि आप जहाँ रहते हो वहाँ पे क्राइम रेट ज़्यादा हो गया, तो आपको टेंशन रहेगी यार कि रात को लेट आएंगे तो दिक्कत, कि भाई क्राइम रेट बढ़ रहा है, थोड़ा खतरा रहता है ना ऐसे, तो ये community इशू में आ गया है। community health क्या है ये देख लो, it refers to maintenance, protection and improvement of whole community in which an individual live. तो ये सॉर्ट ऑफ डेफिनेशन है, एग्जाम में मुश्किल लगता है पूछी जाएगी, लेकिन आपको पता होना चाहिए। community health से मतलब क्या है कि जहाँ भी आप रह रहे हो वहाँ पे प्रोटेक्शन हो प्रॉपर, मेंटेनेंस हो, मतलब आसपास की सोसाइटी ठीक हो, कोई प्रॉब्लम हो रही है तो उस वो ठीक सॉर्ट आउट की जाए, ठीक है। बाकी हर किसी के इम्प्रूवमेंट की कोशिश की जाए कि किसी को अगर प्रॉब्लम हो तो उसको सॉर्ट आउट किया जाए, मतलब ऐसी चीज़ें। समझ में आया community health से मतलब क्या है? जैसे कि आप रहते होंगे तो आस पड़ोस में अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो हेल्प करते हैं। मान लो किसी की शादी आ रही है अगल बगल में तो क्या करेंगे, घर का कोई फंक्शन है तो क्या करेंगे, उनकी हेल्प करेंगे ना, है ना, जनरली ऐसा ही करते हैं, समझ रहे हो। तो ये community health में आ जाता है। Personal and community health are supplementary to each other. जो Personal and community health है ये एक दूसरे के सप्लीमेंट्री है, ऑब्वियस सी बात है। अगर आप पर्सनली हेल्दी नहीं हो तो क्या आप community में health हेल्दी रहोगे? नहीं ना, आप बाहर नहीं जा पाओगे, किसी की हेल्प नहीं कर पाओगे, समझ रहे हो। आपकी बॉडी क्लीन नहीं है, ठीक है, आप गंदे रहते हो, तो आप कोई जो अदर पर्सन है आपकी community में वो आपसे बात नहीं करना चाहेगा, आपको कोई अप्रोच नहीं करेगा। लेकिन अगर आप बिल्कुल साफ़ सुथरे हो, काफ़ी हेल्दी हो, अर्निंग भी आपकी अच्छी है, तो जो अदर पर्सन है वो आपको अप्रोच करेंगे, ठीक है। एनवायरनमेंट जो होगा वो हेल्दी होगा, जो सराउंडिंग एनवायरनमेंट होगा वो भी हेल्दी होगा, ठीक है। इसीलिए जो Personal and community health है वो दोनों इंटर रिलेटेड है। समझ में आया कैसे बोला मैंने inter related?
अब यहाँ पे ना फ़र्क है being healthy and disease free में। हेल्दी होने में और Disease free में फ़र्क है, ये जान लो। बीइंग हेल्दी से मतलब क्या है? It is a state of being well enough to function well physically, mentally and socially. Being healthy का मतलब क्या है कि एक ऐसी स्टेट है जिसमें आप फिजिकली, मेंटली एंड सोशली ठीक हो, आप आराम से फंक्शन कर पा रहे हो। Disease free में क्या है कि आपको कोई Disease नहीं है, ठीक है। It refers to the individual physical and social environment. जो बीइंग हेल्दी का मतलब है इंडिविजुअल पर्सन को टारगेट करता है। वहीं Disease free में क्या हो जाएगा, it refers to only individual, ये इंडिविजुअल की बात की जाती है। सोशल इन्वायरमेंट भी आ रहा है ना यहाँ पे बीइंग हेल्दी में, अगर हमारा आसपास का एनवायरनमेंट ठीक नहीं है तो भी दिक्कत है, ठीक है। The individual has good health energy energetics. अब जो बीइंग हेल्दी है उसमें काफ़ी एनर्जेटिक्स होगा वो, ठीक है। लेकिन Disease free में क्या है, वो हेल्दी भी हो सकता है और पुअर हेल्थ भी हो सकती है उसकी। इसका मतलब ये नहीं है कि उसको Disease हो, पुअर हेल्थ है तो ज़रूरी ये नहीं है कि उसको Disease हो, लेकिन पुअर हेल्थ है तो हम बोलेंगे उस-, वो अनहेल्दी हो गया, ठीक है। Disease and its causes. अब Disease क्या होती है? Disease refers to any condition that disturbs or modifies the normal functioning of the living organism. मतलब कि Disease क्या है, ये एक ऐसी कंडीशन है जो किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म के नॉर्मल फंक्शन को डिस्टर्ब करे, या तो वो पर्सन है वो ढंग से काम कर ही नहीं पा रहा, या फिर उसको मॉडिफाई कर दे, ठीक है। पहले काफ़ी अच्छे एफिशिएंटली वर्क कर पा रहा था वो पर्सन, लेकिन अब नहीं कर पा रहा है। समझ में आया आपको? होपफुली आ गया होगा। What does disease look like? अब बीमारी वो कैसी दिखती है? कोई शेप है क्या बीमारी की? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। बीमारी में आपको पता ही है, जैसे कि हमें बुखार हो गया, अब वो टेम्परेचर है हम फील करके बता सकते हैं। जुकाम हो गया, रनिंग नोज हो गया, उसके कुछ सिम्टम्स होते हैं और साइंस होते हैं कि हम देख के बता दें कि इस पर्टिकुलर पर्सन को क्या प्रॉब्लम हो रही है। हम तो नहीं बताएँगे, ऑब्वियस सी बात है, ये काम किसका है? डॉक्टर का है, डॉक्टर ये काम करते हैं, ठीक है। When a person is affected by a disease, either the functioning or the appearance of none or more symptoms of the body will change. मतलब कि अगर कोई पर्सन Disease से अफेक्टेड है, या तो उसकी फंक्शनिंग में अफेक्ट आएगा, या फिर उसकी बॉडी में कहीं ना कहीं आपको प्रॉब्लम दिख जाएगी, आप देख पाओगे, अपीयरेंस में चेंज दिख जाएगा आपको, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर किसी पर्सन का जॉन्डिस बढ़ गया है, ठीक है, जॉन्डिस आपको पता ही है, पीलिया वगैरह, तो वो पर्सन बिल्कुल पेल ही हो जाता है, पीला पीला सा दिखने लगता है, देख के ही बता देगा कोई ना कोई, आँखें देख के कि आँखें पीली सी हो रही है, पूरा शरीर पीला सा हो रहा है। कोई भी नॉर्मल पर्सन है, आपके मम्मी पापा भी देख के बता देंगे इस पर्टिकुलर पर्सन को क्या हो रहा है, पीलिया हो रहा है, ठीक है। तो ये क्या है, ये इसके सिम्टम्स हैं, ठीक है। बाकी साइंस क्या है, जब क्या किया जाए, लैब टेस्ट वगैरह किया जाए तब जाके पता चलेगा। समझ में आया? बहुत अच्छे, समझ में आ गया है तो ठीक है।
The changes gives rise to symptoms and signs of disease. अब जो चेंजेस हो रहे हैं उन्हीं को हम देख के बताएंगे कि वो कौन सी Disease है, ठीक है। अब साइंस क्या है ये मैंने आपको बता ही दिया। It gives more definite indication of the presence of a particular disease. It includes lab test, ultrasound वगैरह। तो देखो साइंस में क्या होता है कि जब कुछ ऐसे टेस्ट वगैरह करवा लिए तो हमें जनरली आइडिया लग जाता है कि हाँ यही प्रॉब्लम होगी, ठीक है। अब साइंस म-, मतलब लैब टेस्ट करवाने से पहले क्या देखे जाते हैं, देखे जाते हैं सिम्टम्स। वही आप डॉक्टर के पास जाते हो, ठीक है, तो जो डॉक्टर अंकल है या मैम है वो आपसे पूछते हैं कि बताओ क्या प्रॉब्लम है। आप बोलते हो कि मुझे सर दर्द हो रहा है, बुखार आ रहा है इतने दिनों से, या जो भी प्रॉब्लम है आप बता देते हो। फिर वो उसके हिसाब से अगर उन्हें नीड लगती है तो टेस्ट भी करवाते हैं, अदरवाइज दवा चालू कर देते हैं, है ना। कुछ समय बाद आप इवेंचुअली ठीक हो जाते हो, ठीक है। इतनी चीज़ क्लियर हुई आपको। Disease से मतलब क्या है? देखो यहाँ पे मेरा जो मेन मोटिव है वो है आपका कंसेप्ट क्लियर करना। यहाँ पे रट्टाफिकेशन का काम नहीं है। रट्टाफिकेशन करवा के क्या ही फ़ायदा मिलेगा मुझे। आपको चीज़ें समझ आ जाए, बाकी तो आप खुद कर ही लोगे। इतने आप बड़े हो गए हो कि आप खुद पढ़ के डेफिनेशन याद कर सकते हो, नोट्स वगैरह बना सकते हो, मुझे बार-बार बोलने की ज़रूरत ना पड़े, ठीक है। अब Disease के causes क्या हैं, किस कारण से Disease हो रही है, तो मल्टीपल रीज़न हो सकते हैं। जैसे कि एक रीज़न तो हो गया पैथोजन। पैथोजन्स क्या होते हैं, जो छोटे-छोटे माइक्रो organisms होते हैं जो Disease कॉज करते हैं, उन्हें हम पैथोजन्स बोलते हैं। जैसे कि बैक्टीरिया, फंजाई, प्रोटोजोआ, वॉर्म वगैरह हो गए, वायरस हो गए, कोरोना वायरस आपको पता ही होगा, ठीक है। बाकी दूसरा रीज़न हो सकता है पुअर health, अगर health ही ठीक नहीं है, अंडर नरिशमेंट है, यानी कि कुपोषण का शिकार है, ठीक है। वहीं जेनेटिक प्रॉब्लम भी हो सकती है कि जन्मजात प्रॉब्लम है जो, है ना। कुछ बीमारियां होती हैं जिन्हें हम बोलते हैं जो जन्मजात होती हैं, मतलब पैदा होते ही वो बीमारियां दिख जाती है। वो होता है क्या एक्चुअली में, जब बच्चा मदर के वॉर्म में होता है यानी कि पेट में होता है तो तभी वो बीमारी आ जाती है। आज के टाइम पे तो ऐसा हो गया है कि पता चल जाता है, लेकिन पहले ऐसा नहीं होता था। तो इससे क्या है, डेथ रेट बहुत बढ़ चुका था, क्योंकि वो बच्चे ज़्यादा सर्वाइव नहीं कर पाते थे, ठीक है। दूसरा क्या है कि प्रॉपर इम्यूनाइजेशन ना हो। इम्यूनाइजेशन क्या होता है मैं आपको आगे बताऊंगा, अभी फ़िलहाल याद कर लो। आपको पता है या पता ही होगा, ऑब्वियस सी बात है कि हम जब छोटे थे, है ना, तो एज के हिसाब से हमें क्या है टीके लगते थे। कभी छः महीने का टीका, तो कभी दो साल का टीका, फिर पाँच साल का, फिर दस साल का, ऐसे कुछ टीके लगते थे। याद आया कुछ? तो वो क्या है, वो टीके प्रॉपर इम्यूनाइजेशन के लिए ही होते थे ताकि इम्यूनिटी, इम्यूनिटी डेवलप हो जाए, ठीक है। बाकी इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम तो होती हैं, जैसे इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन हो गया, उससे भी काफ़ी प्रॉब्लम होती है। दिल्ली में आपने केस सुना ही होगा कि जब ये जो एयर क्वालिटी है वो काफ़ी डिक्रीज़ हो गई थी, तो उससे भी लोगों को बहुत प्रॉब्लम होने लगी थी। ठीक है, इतनी चीज़ समझ में आई कि ये किस किस कारण से Disease हो सकती हैं। अब टाइप्स ऑफ Disease समझ लो। हमें ये तो समझ आ गया कि अच्छा इन इन कारणों से Disease हो सकती है, तो अब टाइप भी पता चले। तो टोटल फाइव टाइप्स है। पहला टाइप है एक्यूट Disease। एक्यूट Disease का मतलब क्या है कि ये जो Disease है ना, ये कुछ समय के लिए होती है, लेकिन बहुत ज़्यादा इसका तगड़ा रिस्पॉन्स होता है। ठीक है, शॉर्ट पीरियड के लिए होती है, लेकिन इसका जो रिस्पॉन्स होता है काफ़ी तगड़ा तगड़ा होता है एंड सडनली होता है, क्विकली होता है। जैसे कि कोल्ड हो गया, कफ हो गया, टाइफाइड हो गया। अब कोल्ड है, एकदम से एक हफ्ते के लिए कोल्ड रहेगा, लेकिन ऐसा हो जाएगा कि भाई बिल्कुल जो नेज़ल पैसेज है यानी कि नाक है वो बिल्कुल ब्लॉक हो जाए, खांसी इतनी तेज़ आने लगेगी। ठीक है, टाइफाइड का आपको पता ही है, बुखार एकदम से तेज़ आने लगेगा, कुछ केसेस में पेट में दर्द भी होने लग जाता है। जो टाइफाइड होता है इसको हम एक और नाम से जानते हैं, इसे हम बोलते हैं एंटेरिक फीवर। ठीक है, टाइफाइड में बुखार होता है, उसे बोलते हैं आंतों का बुखार हो रहा है। ठीक है, आंतों का बुखार क्यों होता है? जो बैक्टीरिया होता है वो आंतों को ही अफेक्ट करता है। अब ये टाइफाइड होता किस कारण से? जो बाहर का जंक फूड वगैरह खाते हैं, क्योंकि वो बैक्टीरिया वहाँ पे आ जाता है तो आराम से हो पाता है, आराम से वो फिर बॉडी में चला जाता है। खैर हम आगे डिटेल में पढ़ लेंगे इसके बारे में। ठीक है, नेक्स्ट जो Disease है वो है क्रॉनिक Disease। क्रॉनिक Disease ऐसी होती है बच्चों जो लॉन्ग टर्म के लिए होती है एंड इसका इफेक्ट जल्दी से पता नहीं चलता है। कभी कभार तो ऐसा भी केस देखा गया है कि वो लाइफ टाइम तक चलती जाती है, जैसे कि डायबिटीज़ हो गई, ठीक है, जिसे हम नॉर्मल भाषा में बोलते हैं शुगर की बीमारी हो गई, शुगर हो गई है। तो शुगर की बीमारी आपको पता ही है बिल्कुल लॉन्ग टर्म तक चली जाती है। ठीक है, ये भी एक लाइफस्टाइल Disease है, ध्यान रखना। आज के टाइम पे बहुत सारी Disease है जो कि है लाइफस्टाइल Disease। बचना है बीमारियों से तो अपना लाइफस्टाइल चेंज कर लो, योगा वगैरह करो, एक्सरसाइज करो, मेंटली थोड़ा फ्री रहो, तो वो उन बीमारियों से बच सकते हो। ठीक है, नेक्स्ट जो Disease का टाइप है वो है इन्फेक्शियस Disease, और उन्हें कम्युनिकेबल Disease भी बोला जाता है। इन्फेक्शियस Disease का मतलब है कि ये ऐसी बीमारियां हैं जो फैलती हैं। कोरोना वायरस के केस में आपने देख ही लिया है, यहाँ पे तो छुआ छा छुआछात की बीमारी भी बोलते थे, जैसे गांव में होता था ना छुआछात, वैसे ही कि इन्फेक्शन है ये फैल जाएगा तो लोग लोग अवॉइड करते थे। अब आपको पता है कोरोना के केस में मास्क लगाना बिल्कुल वो कर दिया है कंपलसरी कि अगर आप मास्क नहीं लगाओगे तो आपका चालान कटेगा, है ना। अभी फिर से केस राइज हो रहे हैं कोरोना के, क्योंकि वो एक इन्फेक्शियस Disease है, वो एक से दूसरे पर्सन में फैल जाती है। ठीक है, इसके एग्जाम्पल हो गए bacteria, virus, fungi, protozoa, worm वगैरह, ये सारे। Disease which spread due to infection by micro organisms called infectious disease. देखो डेफिनेशन खुद लिख लेना, मैंने आपको समझा दिया, इनको कम्युनिकेबल Disease भी बोला जाता है। फिर आती है हमारी नॉन इन्फेक्शियस Disease, ऐसी बीमारी जो नहीं फैलती है और इन्हें नॉन कम्युनिकेबल Disease भी बोलते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं कहूँ बुखार हो रहा है आपको, तो क्या आपको बुखार हो रहा है, आप किसी के साथ बैठे हो तो उसको भी बुखार हो जाएगा? ऐसा नहीं होता है ना। वो क्या नॉन इन्फेक्शियस Disease है।
जो एड्स हो गया, आर्थराइटिस हो गया, हार्ट डिजीज़ है, ये सारी क्या नॉन इन्फेक्शियस डिजीज़ हैं। एड्स को छुआछात की बीमारी भी बोलते हैं कई जगह, लेकिन ऐसा नहीं है, वो फैलता नहीं है। प्रिवेंशन करोगे अगर जो ब्लड ट्रांसफ्यूजन ना हो या डायरेक्ट कांटेक्ट ना हो ना लिक्विड का, तो ऐसा बिल्कुल भी वो फैलती नहीं है, इस चीज़ का ध्यान रखना, समझ गए? बहुत अच्छे। बाकी देखो नॉन इन्फेक्शियस डिजीज़ में कितने टाइप हैं। पहली है डेफिशिएंसी डिजीज़। डेफिशिएंसी डिजीज़ का मतलब है कि शरीर में किसी चीज़ की कमी हो जाए। जैसे कि मान लो अगर आंखों की रोशनी में प्रॉब्लम है तो चांसेस है कि विटामिन ए की कमी है शरीर में, ठीक है। हड्डियों में प्रॉब्लम है, कैल्शियम की कमी आ रही है, समझ रहे हो। आ, एकदम से शरीर फूल रहा है तो हो सकता है जो थायराइड है, टीएसएच है वो बढ़ रहा है, ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। डीजेनरेटिव डिजीज़ क्या होती हैं, जैसे कि आर्थराइटिस है, अब वो क्या ख़त्म करने लगती हैं धीरे धीरे, ठीक है। आर्थराइटिस क्या है, ये बढ़ता ही रहता है, इनको डीजेनरेटिव डिजीज़ बोला जाता है, बस इतना समझ लो एज ऑफ now. Allergies आपको पता ही है, किसी से भी एलर्जी हो जाए, ये भी एक टाइप की नॉन इन्फेक्शियस डिजीज़ है। कैंसर, कैंसर का एग्जाम्पल है ल्यूकेमिया। ल्यूकेमिया जो कैंसर होता है उसमें एक्चुअली में क्या हो रहा है कि ना वो हमारे ब्लड को अफेक्ट कर देता है, ठीक है, ब्लड में कैंसर होने लगता है, उसे ल्यूकेमिया बोलते हैं हम, ठीक है। नेक्स्ट जो डिजीज़ का टाइप है वो है कॉन्जेनाइटल डिजीज़। कॉन्जेनाइटल डिजीज़ क्या होता है? The disease present since birth, जो बचपन से ही डिजीज़ होती है, यानी कि पैदा होते जो डिजीज़ आती है उसे हम कॉन्जेनाइटल डिजीज़ बोलते हैं। उसका मेन रीज़न क्या है? जेनेटिक एबनॉर्मेलिटी, यानी कि जो डीएनए वगैरह उसमें कोई प्रॉब्लम हो जाए तो उससे जो डिजीज़ होती है उसे हम कॉन्जेनाइटल डिजीज़ बोलते हैं, ठीक है। एम्ब्रियो का जो डेवलपमेंट है वो डिफेक्टिव हो, या जैसे जो मदर उनको चोट लग जाए, है ना, जब बच्चा पेट में हो उस समय मदर को कोई प्रॉब्लम हो जाए, चोट वगैरह लग जाए, तो बच्चे पे भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। इसका एक एग्जाम्पल है हीमोफीलिया और हीमोफिलिक लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। ये चीज़ समझ में आई आपको, होपफुली आ गई होगी। बाकी एक काम और करना, नोट्स वगैरह बनाते रहना, ठीक है। ये डिफरेंस खुद लिख लेना, इसमें infectious and non infectious disease में दोनों में क्या डिफरेंस है, बाकी मैंने आपको समझा ही दिया है, ठीक है। नेक्स्ट है पैथोजेंस। अब ठीक है, हमने ये पढ़ लिया कि डिजीज़ के कितने टाइप है, अब जो डिजीज़ फैलाते हैं वो कितने टाइप के हैं, ठीक है। Pathogens, the disease causing organisms are called pathogens, they can also be known as infection agent. जो इन्फेक्शन फैलाते हैं उनको हम पैथोजन बोलते हैं। कैटेगरीज ऑफ इन्फेक्शियस एजेंट, अब इनकी कैटेगरीज, पहली कैटेगरी में आते हैं बैक्टीरिया, जैसे कि साल्मोनेला टाइफी, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलाई, स्ट्रेफाइलोकोकस हो गया, ठीक है, ये सारे, ये क्या है बैक्टीरिया। साल्मोनेला टाइफी ये किसका बैक्टीरिया, ये टाइफॉइड का है, ठीक है, किसका है, टाइफॉइड का। माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलाई ट्यूबरकुलोसिस टीबी, ठीक है।
स्ट्रेफाइलोकोकस हो गया, ये किसका, ये न्यूमोनिया वगैरह फैलाता है। समझ में आया, ये लिख लेना। नेक्स्ट है फंगस, फंजाई। पॉइजनस मशरूम हो गया। पॉइजनस मशरूम में क्या है, ऐसा मशरूम जिसे अब तो देखो उसे खा लिया तो दिक्कत हो जाती है, पॉइजन वगैरह, लेकिन फंगल इन्फेक्शन और भी होते हैं। आपने देखा होगा आ, सर्दियों के टाइम पे जब हम गर्म पानी से नहाते हैं तो आपने ये जगह देखा होगा जो जांग वगैरह होते हैं, जो प्राइवेट पार्ट्स होते हैं बेसिकली, वहाँ पे ना सफ़ेद सफ़ेद से बिल्कुल चकत्ते पड़ जाते हैं, यानी कि वाइट स्पॉट पड़ जाते हैं बिल्कुल सर्कुलर फॉर्म में, एंड वो धीरे धीरे इंक्रीज होते हैं, वहाँ पे खुजली वगैरह भी मचती है, ठीक है। वो एक्चुअली क्या होता है, फंगल इन्फेक्शन होता है, एंड फंगल इन्फेक्शन बहुत जल्दी स्प्रेड होता है ये, ठीक है। उनकी उनको क्योंकि कंडीशन मिल जाती है, वो उनको जो फंगस को ग्रो करने के लिए कंडीशन चाहिए वो है वार्म एंड ह्यूमिड कंडीशन, यानी कि गीली जगह और गर्म हो तो वो आसानी से ग्रो कर जाते हैं। समझ में आया फंगस इन्फेक्शन से मेरा मतलब क्या है। पॉइजनस मशरूम आपको मैंने समझा ही दिया, ऐसा मशरूम जो कि पॉइजनस हो और उसे खाने से दिक्कत हो जाती है। फिर आ जाता है कुछ प्रोटोजोआ जैसे कि अमीबा, ट्रिपनोजोमा, प्लाज्मोडियम, लेशमानिया, ठीक है। प्लाज्मोडियम ये कौन सा है, जो मलेरिया का वो है ना मच्छर, मलेरिया प्लाज्मोडियम की वजह से होता है। समझ में आया। प्लाज्मोडियम भी तीन टाइप के होते हैं, ठीक है, इनकी भी स्पीशीज टाइप के हो गए, तीन टाइप के प्लाज्मोडियम होते हैं और उसके हिसाब से फिर वो कॉज करते हैं मलेरिया। जो प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम है वो काफ़ी फेटल है, उससे जो मलेरिया होता है ना वो बहुत ज़्यादा दिक्कत देता है, डेथ तक हो सकती है। बाकी अमीबा से होती है एक बीमारी जिसे बोलते हैं हम अमीबियासिस, ठीक है, अमीबियासिस बोलते हैं, ठीक है, ये चीज़ समझ में आया। ट्रिपोनोजोमा जो स्लीपिंग सिकनेस होती है वो इसकी वजह से होती है, स्लीपिंग सिकनेस। अब वो क्या होती है वो आप हाई स्टडीज़ में पढ़ोगे और क्लास इलेवेंथ में पढ़ोगे। नेक्स्ट है वॉर्म। वो देखा नहीं आपने वीडियोस वगैरह देखी हो अगर आपने कभी, कि आंत में से कीड़े निकल रहे हैं, ठीक है, वो इतने केचुए टाइप के इतने बड़े बड़े निकल रहे हैं, वो एक्चुअली वॉर्म होते हैं, ठीक है। वो हमारे बॉडी में ऑर्गन में चले जाते हैं फिर वहीं बढ़ते हैं। क्यों कैसे होता है वो आपको आगे थोड़ा सा बता दूंगा मैं, बाकी डिटेल में तो आपको हाई स्टडीज़ में पढ़ना ही है। समझ में आया। जो दूसरी डिजीज़ है जिसका नाम आपने सुना होगा, पेंडेमिक का नाम सुना है? पेंडेमिक का नाम सुना है कि नहीं सुना, ये बताओ। सुना होगा, ऑब्वियस सी बात है, कोरोना काल में ये वर्ड टर्म आपने सुन ली होगी, लॉकडाउन टर्म आपने फर्स्ट टाइम सुनी है, ठीक है। एपिडेमिक डिजीज़ क्या होती है? ऐसी इन्फेक्शियस डिजीज़ जो एकदम से बहुत जल्दी फैलती है, जैसे कि कोरोना के केस में हुआ, बहुत ही जल्दी कोरोना वायरस फैला है, तो ये क्या है, पेंडेमिक डिजीज़ है और एपिडेमिक डिजीज़ है। क्लियर बात है।
बहुत अच्छा अगर समझ में आ गया है तो ठीक है। Micro organisms and their disease. अब माइक्रो ऑर्गेनिज्म और वो Disease कौन सी फैलाते हैं, जैसे कि वायरस है, वायरस का माइक्रो ऑर्गेनिज्म का एग्जाम्पल हो गया एस और एच आई वी एड्स, ठीक है। H I V AIDS, AIDS क्या है बीमारी, और एच आई वी क्या है वो वायरस है। एच आई वी की फुल फॉर्म क्या है, ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस। बाकी आप आगे पढ़ोगे जब मैं आपको एच आई वी के बारे में थोड़ा सा पढ़ाऊंगा। ये एक एग्जा-, एक एग्जाम्पल है। बाकी और भी कई सारे वायरस हैं जो कि Disease फैलाते हैं, जैसे कि डेंगू हो गया, एराप्लॉक्स हो गया, पोहो हो गया, फ्लू, फॉज हो गया, कॉमन कोल्ड हो गया, इन्फ्लुएंजा हो गया, एड्स हो गया, हेपेटाइटिस बी हो गया, चिकन पॉक्स हो गया। ये क्या है, वायरल Disease है। फिर आती हैं बैक्टीरियल Disease। बैक्टीरियल Disease में cholera, pneumonia, typhoid, TB, tetanus, anthrax, food poisoning, syphilis हो गया। बच्चों आपको ध्यान है कि जब कोई भी चोट वगैरह लगती है तो जनरली क्या होता है, टेटनस का इंजेक्शन लगाया जाता है। क्यों? क्योंकि टेटनस का जो बैक्टीरिया है वो क्या कर देता है, वो टेटनस कर देता है, समझ गए। बाकी एग्जाम्पल ये रहे बैक्टीरिया के, साल्मोनेला टाइफी, स्टेफाइलोकोकस। साल्मोनेला टाइफी का आपको एग्जाम्पल मैंने बताई दिया, ये क्या करता है, टाइफॉइड करता है, ठीक है। नेक्स्ट है फंगस और फंजाई। पॉइजनस मशरूम इसका एक एग्जाम्पल है, जैसे कि स्किन इन्फेक्शन मैंने आपको बताई दिया, रिंग वॉर्म हो गया, एथलीट्स फुट हो गया, ठीक है। अच्छा एक चीज़ का ध्यान रखना, अगर आप पढ़ सको ना एनसीईआरटी पढ़ लेना, क्योंकि सपोर्ट मटेरियल में ना कई जगह मिसप्रिंटिंग बहुत जगह बहुत ज़्यादा दे रखी है। एथलीट्स गुट नहीं होता, ये एक्चुअली में फुट होता है, ठीक है। बस मिसप्रिंटिंग की वजह से ये दिक्कत होगी। अगर आप फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हो, lecture नहीं देख रहे, तो आपको दिक्कत हो जाएगी, इसलिए मैं बोल रहा हूँ एनसीईआरटी पढ़ लेना, या फिर जहाँ जहाँ मैं करेक्शन बता रहा हूँ वहाँ करेक्शन कर लेना। प्रोटोजोन Disease में मलेरिया मैंने आपको बताया था, काला अजर हो गया, ठीक है, जिसे और लेशमेनिया, अमीबिक डायसेंट्री हो गया, स्लीपिंग सिकनेस, ट्रिपनोजोमा, ठीक है। एग्जाम्पल इसके amoeba, trypanosoma, plasmodium etcetera. Worm में एस्केरिस हो गया, ठीक है, टीनिया सोलियम हो गया, ठीक है, टीनिया सोलियम हो गया, टीनिया सोलियम ये भी वॉर्म है एक, ये इंटेस्टाइन में चले जाते हैं, इंटेस्टिनल वॉर्म इन्फेक्शन फैलाते हैं, एलिफेंटियासिस फैलाते हैं। एलिफेंटियासिस फैलाता है वुचेरिया बैंक्रॉफ्टी, क्या नाम है, वुचेरिया बैंक्रॉफ्टी। ये स्पेलिंग पे ध्यान मत देना, बस मैंने आपको थोड़ा सा समझाने के लिए किया है। एलिफेंटियासिस नाम से ही पता चल रहा है एलिफेंट जैसा हो रहा है। इसमें होता क्या है, जिस भी पर्सन को ये वॉर्म चला जाता है ना, ये लिम्फ में जाके बैठता है। कहाँ बैठता है, लिम्फ में। ये आपने पढ़ा tissue वाले चैप्टर में थोड़ा बहुत पढ़ लिया होगा लिम्फ के बारे में, ठीक है। तो लिम्फ में जाके ये वहाँ इनहेबिट करते हैं, तो ये फैला देते हैं, बहुत फूल जाता है वो एरिया, पैर ऐसा लगता है जैसे कि बहुत ही ज़्यादा सूज गया हो, ऐसा हो जाता है, ठीक है।
बाकी common method of transmission of disease ये डायग्रामेटिकली दिखा रखा है, ठीक है। एक इन्फेक्टेड पर्सन से हेल्थी पर्सन में कैसे कैसे जो इन्फेक्शन है वो फैल सकता है। एक तो हो गया डायरेक्ट कांटेक्ट, डायरेक्ट कांटेक्ट में हाथ मिला लिया आपने या सेक्सुअल इंटरकोर्स हो गया, ठीक है। दूसरा है कि बाय एयर, जैसे अभी कोरोना वायरस के केस में बोल रहे हैं ना कि मास्क लगाया करो, क्यों बोलते हैं? खांसी आती है उसमें। अब खांसी में क्या है, जो वायरस है वो क्या खांसेंगे हम तो वो एयर में चला जाएगा और फिर वो एयर से फैल जाएगा, ठीक है। तो ये बाय एयर मेथड हो गया। दूसरा क्या है, डायरेक्ट कांटेक्ट में एक और तरीका है कि जिस भी पर्सन को हो रहा है ना, अब आप उसके कपड़े पहन लो या उसके साथ बैठ के खाना खा लो, ठीक है, तो भी वो प्रॉब्लम हो सकती है, वो इन्फेक्शन आपको हो सकता है। कोरोना के केस में यही हो रहा है, पेशेंट से बिल्कुल दूर रहा जाता है क्योंकि वो क्या है बिल्कुल ही फैलने वाला है, डायरेक्ट कांटेक्ट के थ्रू फैल ही जाएगा वो, ठीक है। बाय फूड मैंने आपको समझा ही दिया है। दूसरा क्या है, कुछ ऐसी इन्फेक्शियस डिजीज़ भी होती हैं जो कि जिनको फैलाने वाले कुछ organisms होते हैं, जैसे कि मॉस्किटो हो गया, मॉस्किटो और अदर इंसेक्ट, वो क्या करते हैं, जो इन्फेक्टेड पर्सन है उसका खून लिया, फिर वो जो नॉर्मल पर्सन है जैसे उसको उसका खून चूसते हैं तो वो क्या करते हैं, वो जो उनका भी जो है ना वायरस है, जो भी प्लाज्मोडियम, जो प्रोटोजोआ वगैरह, वो उस पर्सन में डाल देते हैं एंड उस पर्सन को ही वो प्रॉब्लम हो जाती है। मलेरिया के केस में ऐसा होता है, ठीक है। मलेरिया का जो हमारा वो होता है ना पॉजिटिव organism होता है, उसके दो होस्ट होते हैं। होस्ट क्या होते हैं, जिनके अंदर जो भी वायरस हो गया, बैक्टीरिया हो गया, जो रहता है, सर्वाइव करता है, उन्हें होस्ट बोला जाता है, ठीक है। दूसरा ये है कि डॉग से हो जाए, अब डॉग ने काट लिया तो रेबिस का इन्फेक्शन लग, रेबिस का इन्फेक्शन होने का खतरा रहता है ना, इसलिए कुत्ते के इंजेक्शन लगवाते हैं। अगर कुत्ता काट लेता है, डॉग काटता है, तो कुछ सात इंजेक्शन लगते हैं अब, ठीक है। पहले तो चौदह और अट्ठाईस के करीब लगते थे, अब सात इंजेक्शन लगते हैं। उसका भी टाइम इंटरवल होता है कुछ, समझ रहे हो। बाकी कुछ ऐसा भी है कि फूड के थ्रू इन द सेंस कि आपने एक ऐसे ऑर्गेनिज्म को खाया जिसमें उसके ना स्पोर थे। स्पोर क्या होता है, स्पोर हो गया या फिर जो ऑर्गेनिज्म है ना वो मिनिएचर फॉर्म में बहुत छोटा है, एंड जो आपने खाना खाया वो प्रॉपरली कुक नहीं है। अब कुक नहीं होगा तो वो जो ऑर्गेनिज्म है वो मरेगा नहीं, आपने खा लिया वो हमारे शरीर में चला गया, ठीक है। फिर वो वहीं इनहेबिट करने लगता है, जैसे लिवर में करने लगता है, टीनिया सोलियम ना लिवर वगैरह में करने लगता है, समझ रहे हो। और उसका होस्ट क्या है, पिग है, ठीक है। इसीलिए बोला जाता है कि जो भी आप खाना खाओ उसे प्रॉपरली कुक करके खाना, यही एक रीज़न है, ठीक है। बाकी ये मैंने आपको समझा ही दिया है कि जो इन्फेक्शियस Disease है वो कैसे फैल सकते हैं, थ्रू एयर बता दिया, वाटर में वाटर बॉर्न Disease है, जैसे कि टाइफॉइड का जो होता है वो जनरली बाहर के फास्ट फूड से एंड वाटर से ही फैलता है वो, ठीक है। कोलोरा, कोलेरा हो गया, अमीबिया हो गया, डाइसेंट्री हो गया, ठीक है। वेक्टर आपको मैंने बता ही दिया है, वेक्टर में organisms हो सकते हैं, मच्छर हो गया है, कोई एनिमल हो गया है, जैसे कि मैंने आपको बताया पिग हो गया है, ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं।
क्लियर है? बाकी through sexual intercourse sexual intercourse और sexual contact S T D S T D की फुल फॉर्म लिख लो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड Disease क्या है? सेक्सुअली ट्रांसमिटेड ठीक है? सेक्सुअली ट्रांसमिटेड Disease समझ में आया? ये आप लिख लोगे। इसका एग्जाम्पल क्या है? सिफिलिस हो गया, एड्स हो गया, ठीक है? एड्स कैसे फैलता है? ये सेक्सुअल इंटरकोर्स से फैलता है। मेजर रीज़न इसका यही है। बाकी एड्स के बारे में आपको अभी पढ़ा ही रहा हूँ, ठीक है? बाकी फिजिकल कॉन्टैक्ट मैंने आपको बता ही दिया है। एड्स क्या है? एड्स की फुल फॉर्म लिख लो, एग्जाम में आती है, acquired immuno deficiency syndrome. And इसको फैलाने वाला जो वायरस है वो है एक रेट्रोवायरस। रेट्रोवायरस का मतलब कि इसमें आरएनए है। क्या है? आरएनए क्या है? जेनेटिक मटेरियल है, ठीक है? जो न्यूक्लियस के अंदर इंपॉर्टेंट पार्ट है वो क्या है? आरएनए है, डीएनए नहीं है, ठीक है? एंड इस वायरस की जो फुल फॉर्म है वो लिखो। एचआईवी की फुल फॉर्म है ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस। कई जगह ना डेफिशिएंसी नहीं लिखा रहता, ह्यूमन इम्यूनो वायरस लिखा रहता है, जो कि टेक्निकली गलत है, ठीक है? अब होता क्या है, जो एड्स का वायरस है, एचआईवी जो वायरस है वो शरीर में तो चला जाता है, ठीक है, वो ग्रो करने लगता है, काफ़ी लंबे समय तक तो पता ही नहीं चलता, ठीक है, दस दस साल बाद पता चल रहा है कि एचआईवी है इस पर्टिकुलर पर्सन को। एंड होता क्या है कि जो भी पर्सन है ना उसकी इम्यूनिटी एकदम से डाउन, उसकी इम्यूनिटी ना पहले धीरे धीरे डाउन होती है। अब इम्यूनिटी डाउन होगी तो जो पर्सन है ना उसको मल्टीपल टाइप की Disease होने लगेगी, कई सारी बीमारी होने लगेगी, यहाँ तक कि जुकाम से भी बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी पर्सन को, ठीक है। एड्स के ट्रांसमिशन कैसे होगा भाई? सेक्सुअल कांटेक्ट मैंने आपको बता ही दिया है। ब्लड ट्रांसफ्यूज़न, यानी कि अगर जैसे कि मान लो आपको खून की कमी है, आप गए हॉस्पिटल में खून चढ़वाने, ठीक है, ब्लड ट्रांसफ्यूज़न बोलते हैं इसे। लेकिन जो अदर पर्सन है उसे था एड्स एंड देखा नहीं, डॉक्टर ने चेक नहीं किया, तो जब वो ब्लड आपके अंदर जाएगा तो आपको भी एड्स हो जाएगा। दूसरा है इन्फेक्टेड निडल का यूज़ करके और ब्लेड का यूज़ करके। ये ये सारे काम पता है किन के हैं? ये चरसियों के हैं, ठीक है, वो ये वो ये सारे काम करते हैं, ठीक है। एक सिंगल निडल ली, उसी से जो ड्रग्स हैं उन्होंने लिए, फिर दूसरे ने ले लिए, तो इससे क्या इन्फेक्शन फैलता है। बाकी ज़्यादातर हॉस्पिटल्स में ऐसा होता नहीं है कि जो निडल्स हैं वो एक बार सिंगल यूज़ निडल्स होती हैं, उसके बाद उनको डिस्कार्ड कर दिया जाता है। अगर कोई ऐसा क-, पा-, पर, जो करता हुआ पाया जाए ना तो आप उसकी कंप्लेंट कर सकते हो। इवन आप अगर बार बार शॉप पे भी जाते हो, बाल कटवाने जा रहे हो, ठीक है, दाढ़ी वगैरह बनवा रहे हो, बाल कटवा रहे हो, तो जो ब्लेड यूज़ कर रहा है आपको बार बार को बोलना होगा। अगर बार बार पुरानी ब्लेड यूज़ करता है तो आप साफ मना करोगे करवाने से, आप बोलोगे कि भाई नई ब्लेड का यूज़ कर। क्लियर बात है, बहुत अच्छे।
नेक्स्ट है this may also be transmitted from infected mother to her foetus. हाँ, ये तब भी हो सकता है कि जो इन्फेक्शन है, ये जो एड्स है वो फैल सकता है मदर से बच्चे को, जब बच्चा क्या है पेट में हो, ठीक है। तो बच्चा कैसे जाए भाई, कर लो, बच जाओ, ब्लड ट्रांसफ्यूशन करते वक्त बचो, चेक करो, ठीक है। हमेशा डिस्पोजेबल निडल और सिरिंज का यूज़ करो, ब्लेड का यूज़ करो, ठीक है। सेक्सुअल कॉन्टैक्ट को अवॉइड करो अननोन पर्सन के साथ, क्योंकि आपको नहीं पता दूसरे पर्सन को एड्स है या नहीं है, ठीक है। और मल्टीपल पार्टनर्स के साथ सेक्स करने से बचो, ठीक है। सेम रेजर का यूज़ करने से बचो सैलून में, ठीक है। Avoid transfusion of infected blood, अब वो तो देखना पड़ता है, ठीक है। और चेक कैसे किया जाएगा, एचआईवी का टेस्ट होता है, अगर नेगेटिव है तो आप आगे ब्लड ट्रांसफ्यूजन करो, अगर अदरवाइज पॉजिटिव है तो मत करो। दूसरा है कि अब कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं जैसे कि जो मैंने आपको बताया था वॉर्म हो गए, ठीक है, टीनिया सोलियम हो गया, ठीक है, वुचेरिया बैंक्रॉफ्टी हो गया, ये क्या है ऑर्गन में जाके बैठ जाते हैं, Organ specific और tissue specific manifestation बोलते हैं इन्हें, कि ये वहाँ जाके बैठ जाते हैं एंड वहीं पे ग्रो करते हैं। हमें फिर बहुत समय बाद जाके पता चलता है और दिक्कत होती है तब जाके पता चलता है, ठीक है। Disease causing micro organisms enter the body by different means, goes to different organ and tissue. The signs and symptoms of disease will depend on the tissue. Signs और सिम्टम्स डिपेंड करेंगे कि वो कौन से tissue में गए, कौन से ऑर्गन में गए, और जो माइक्रो है, जो माइक्रोब है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो कौन सा है, ठीक है। जैसे कि अगर जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो नोज़ के थ्रू आता है, वो मोस्ट लाइकली लंग में जाएगा, ठीक है। जैसे कि बैक्टीरिया हो गया ट्यूबरक्लोसिस का, वो उस जो ज़्यादातर केस देखे गए हैं वो लंग के देखे गए हैं, ठीक है। दूसरा है कि जो माइक्रोब है अगर वो एंटर करता है माउथ के थ्रू तो वो कहाँ जाएगा, गट में जाएगा, पेट में जाएगा, पेट और हमारे इंटेस्टाइन वगैरह में जाएगा, ठीक है। और जैसे कि इसका एग्जाम्पल है हमारा टाइफॉइड लिवर हो गया, ठीक है। टाइफॉइड क्या होता है, इसे एंट्रिक फीवर क्यों बोलते हैं, क्योंकि जो हमारे जो इंटेस्टाइन वगैरह वहाँ जाके बैठ जाता है वो, ठीक है। एंड लिवर से, लिवर की अगर प्रॉब्लम हुई तो जॉन्डिस हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है कि अगर ये जो वायरस है ये उसके थ्रू चला जाए, सेक्सुअल ऑर्गन के थ्रू चला जाए, सेक्स के दौरान जा सकता है ये। अच्छा बच्चों, एक चीज़ का ध्यान रखना कि जो जहाँ कहीं भी अगर आप बाहर स्ट्रीट फूड खाओ, खाओ कोई मना नहीं है, लेकिन जो आसपास का एरिया है देखना कि वो गंदगी ना हो वहाँ पे। अगर ऐसा है तो आप या तो खाने से पहले बोलो कि भाई मेरे को साफ़ करके दो, अदरवाइज़ खाओ मत, ठीक है। क्योंकि ऐसा क्या है ना कि इससे बीमार हो जाते हैं। अभी मेरा एक student है जिसका नाम है क्या, उसका नाम है नमन, ठीक है। उसको क्या हो गया, जॉन्डिस हो गया बेचारे को। अब उसे हुआ क्या, उसने ना कुछ दिन, दो तीन दिन पहले चाउमीन खाई स्ट्रीट, यहीं पता नहीं कहाँ से खाई, रोड से, और लो जॉन्डिस हो गया, समझ रहे हो। तो इन चीज़ों से बचना होता है। क्लियर बात है, बहुत अच्छे।
नेक्स्ट है कि अब ट्रीटमेंट कैसे किया जाए। सबसे पहले तो कोशिश ये की जाएगी कि जो भी प्रॉब्लम हो रही है उसका इफेक्ट कम किया जाए। बुखार हो रहा है जैसे कि, ठीक है, तो बुखार कम किया जाए क्योंकि टेम्परेचर बढ़ेगा तो दिक्कत है बॉडी के लिए, बुखार कम किया जाए। अब कि एक तो ये है कि प्रॉपर बेड रेस्ट दे दिया जाए और एनर्जी कंजर्व हो। दूसरा ये है कि मेडिसिन दे दो, पैरासीटामोल दे दो, ठीक है। ये सारी देने से क्या होता है कि बुखार कम होगा, ये कम करने के लिए। फिर अब कम तो कर दिया लेकिन ये कोई परमानेंट सॉल्यूशन तो है नहीं। फिर दूसरा ये है कि जो माइक्रोब है जिसकी वजह से वो प्रॉब्लम हो रही है उसे ही मार दो तुम। अब उसे मारने के लिए एंटीबायोटिक्स लगती हैं। क्या लगती है? एंटीबायोटिक्स, ठीक है। एंटीबायोटिक्स आपने ये टर्म सुनी होगी, ऐसी मेडिसिन है जो बैक्टीरिया फंगस वगैरह को मारती है। एंटीबायोटिक्स हो गई, एंटी जो वायरल हो गए, वो सारे उनका काम यही होता है, ठीक है। अब कुछ क्लासिफिकेशन दी हुई है, कुछ कैटेगरी दी हुई है, ठीक है। जैसे कि एंटीपायरेटिक्स क्या होते हैं, जब आपको फीवर एंड पेन हो, ठीक है, तब इनको लिया जाता है, जैसे कि पैरासीटामोल। पैरासीटामोल का जो मेन इफेक्ट होता है वो होता है फीवर पे, पेन पे भी होता है लेकिन कम होता है। फिर आ जाते हैं एनाल्जेसिक। एनाल्जेसिक का क्या काम होता है, ये पेन और फीवर रिलीफ में काम आता है, लेकिन मेन जो इनका काम है पेन में, ठीक है। जैसे कि इसका एग्जांपल है कॉम्बीफ्लेम, आपने टीवी में ऐड देखी होगी इसकी। नेक्स्ट है एंटीस्पाज्मोडिक। एंटीस्पाज्मोडिक का मतलब है जो एब्डोमिनल पेन होता है, ठीक है, जैसे कि जो पेट में दर्द होता है ना तो तब काम आता है। इसका एग्जाम्पल क्या है, मेफ्टाल स्पास, ठीक है, और ड्रोटिन एम हो गया, ड्रोटिन एम, ये क्या है, ये एंटीस्पाज्मोडिक है, क्लियर बात है। नेक्स्ट है एंटीमेटिक है। अब इसका क्या काम है, ये क्या है, जब जैसे कि उल्टी हो रही हो, उल्टी करने का मन कर रहा हो, तब ये दवा दी जाती है, ठीक है। जैसे कि डोमपेरिडोन हो गया या एवोमिन हो गया और ऑन्डेनसेट्रॉन हो गया, इनका काम यही है कि ये उल्टी करने से रोके, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है एंटी इन्फ्लामेटरी। अब इन्फ्लामेटरी रिएक्शन हो गई कोई, ठीक है, तो उसको जैसे कि सडन सूजन आ गई है, ठीक है, वो क्या इन्फ्लामेटरी रिएक्शन है। आ, उसका जो मेन क्या है वो एलर्जिक रिएक्शन की वजह से हो जाता है, इन्फ्लामेशन हो जाता है। तो उससे बचने के लिए जैसे कि कॉम्बीफ्लेम हो गया, ठीक है। एंटी एलर्जी का आपको पता ही है, ताकि एलर्जी ना हो। जनरली जितनी भी दवाई देते हैं ना, साथ में एक एंटी एलर्जिक दवा दी जाती है। क्यों दी जाती है? क्योंकि क्या है ना कि अगर आपको उस दवा से एलर्जी हो रही होगी तो एंटी एलर्जिक जो दवा है वो उसको सप्रेस कर देगी एलर्जी को, ठीक है। अदरवाइज आपको अगर एलर्जी होगी तो फिर से दिक्कत, एक वैसे ही प्रॉब्लम है फिर दूसरी प्रॉब्लम हो जाएगी। समझ में आया?
ठीक है, बहुत अच्छे। बाकी to cure disease specific micro organism और medicine are use to kill that microbe. कोई भी पर्टिकुलर Disease है तो एक पर्टिकुलर मेडिसिन को यूज़ किया जाता है मारने को। जैसे कि अगर बैक्टीरियल Disease है, ठीक है, बैक्टीरिया से Disease हो रही है, जैसे कि मैंने टाइफॉइड का आपको एग्जांपल दिया, तो पेशेंट को क्या दिया जाएगा, एंटीबैक्टीरियल मेडिसिन दी जाएगी, क्योंकि वो टाइफॉइड के माइक्रो ऑर्गेनिज्म को मारेगी, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए पेनिसिलिन, टेट्रासाइक्लिन, सेफिक्सिम, ये क्या है, ये एंटीबैक्टीरियल है मेडिसिन, ठीक है। और एंटीबायोटिक में भी यही आ जाता है। इनका काम क्या होता है, इससे हमें मतलब नहीं है, ये रहने देना। बाकी फिर भी बता देता हूँ ये क्या करते हैं कि जो मेटाबॉलिक पाथवे होता है, ठीक है, जो शरीर में रिएक्शन हो रही है, जो बैक्टीरिया के अंदर जो रिएक्शन हो रही है, एंटीबायोटिक्स का काम क्या होता है, वो पर्टिकुलर रिएक्शन को स्टॉप कर देते हैं। जैसी वो रिएक्शन स्टॉप हुई, जो बैक्टीरिया उसकी डेथ हो जाती है, डेथ हो जाएगी उसकी, तो फिर आपको पता ही है क्या होगा, हम ठीक हो जाएंगे। एंटीवायरल जो वायरस को मारे, ठीक है, वायरस इन्फेक्शन में दी जाए। एंटी फंगल जो फंगस इन्फेक्शन में दी जाए। एंटी प्रोटोजोअल मेडिसिन जो प्रोटोजोअल इन्फेक्शन में दी जाए। एंटी हेलमिंथ जो कीड़े मारने की दवा होती है ना, स्कूलों में, जो सरकारी स्कूल है वहाँ पे कभी कभार साल में एक बार कीड़े मारने की दवा दी जाती है। वो इसीलिए दी जाती है कि अगर पेट में कुछ कीड़े वगैरह हों तो वो एंटी हेलमिंथ उसको ख़त्म कर देगी, ठीक है। अब बचा कैसे जाए, प्रिंसिपल ऑफ प्रिवेंशन, आपने ये टर्म बहुत बार सुनी होगी, principle, sorry, prevention is better than cure, ठीक है। ठीक होने से अच्छा है कि आप पहले बचाव ही कर लो, जब बचाव कर लोगे तो आपको बीमारी ही नहीं होगी। तो जनरल वेज हैं, जैसे कि एक तो ये है कि पब्लिक एंड जो Personal हाइजीन ठीक रखो, बैलेंस डाइट खाओ आप, ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पानी ज़्यादा पियो, प्रॉपर स्लीप लो, ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। और अगर आप किसी क्राउडेड एरिया में जा रहे हो तो पहली बात तो अवॉइड करो, पहली बात तो अवॉइड करो, लेकिन मजबूरी है आपकी तो मास्क लगा के जाओ आप, ठीक है, सैनिटाइज़र साथ में लेके जाओ, ठीक है, आपको पता ही है सैनिटाइज़र क्या होते हैं। बाकी स्पेसिफिक तरीका है, अब पर्टिकुलर Disease से बचने का ह-, हर Disease का एक स्पेसिफिक तरीका है, ठीक है। जैसे कि आप मान लो, होता नहीं है कि जो ये डेंगू वगैरह से बचने का तरीका क्या है, जो आसपास आसपास में पानी इकट्ठा हो रहा है, ठीक है, उसको इकट्ठा मत होने दो, ये एक पर्टिकुलर तरीका है ना डेंगू से बचने का, डेंगू मलेरिया से बचने का तरीका। तो ये स्पेसिफिक वे है, इसको रीड कर लेना, सब समझ में आ जाएगा। कोई प्रॉब्लम होती है तो आप मुझे रीच आउट कर सकते हो टेलीग्राम, इंस्टाग्राम पर, बाकी डिस्कॉर्ड पर भी हैं तो डिस्कॉर्ड पर भी आ जाना आप, ठीक है। एक तरीका है वैक्सीनेशन का। अब आप सुन रहे होंगे टीवी में कि कोरोना वायरस की वैक्सीन आ गई है, वैक्सीनेशन स्टार्ट हो गया है इंडिया में। वैक्सीनेशन का मतलब क्या होता है, वैक्सीन क्या होती है, ये समझो जरा।
देखो वैक्सीनेशन का मतलब क्या है? Vaccination is the administration of a vaccine. Vaccine का एडमिनिस्ट्रेशन होगा मतलब वैक्सीन लगाई जाएगी ताकि जो पर्टिकुलर पर्सन है उसकी इम्यूनिटी बूस्ट हो जाए। अब ऐसा होगा कैसे? वैक्सीन एक्चुअली क्या होती है, जो वायरस है ना, वायरस का सबसे मतलब वीक हिस्सा है ना, जो कि इन्फेक्शन कॉज नहीं करेगा, लेकिन बॉडी को पता चल जाएगा कि अच्छा ये होता है, ठीक है, उसे हम वैक्सीन बोलते हैं, ठीक है। तो कोरोना वायरस की वैक्सीन आ गई, जैसे कि पी फाइजर है, कोवैक्स का आप नाम सुन रहे होंगे, है ना। तो ये वो वैक्सीन्स हैं। इनका क्या काम है? ये बेसिकली इम्यूनिटी बूस्ट कर देती है। अब इससे फ़ायदा क्या होता है हमारे शरीर में ना, एक ये खास बात है हमारे शरीर की जो इम्यूनिटी की खास बात ये है कि एक बार हम जब इंट्रोड्यूस कर देते हैं ना किसी भी पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म से, माइक्रो ऑर्गेनिज्म से, पैथोजन से, तो हमारा शरीर उसे याद कर लेता है। एक ना दुश्मनी सी हो जाती है। दुश्मनी हो गई तो शरीर को याद है कि भाई ये पहले आया हुआ है, अब इसे नहीं आने देना, चाहे फिर अब वो पूरी पावर के साथ क्यों ना आए। पहले हम वैक्सीन दे के वीक पार्ट दे दें ताकि शरीर पहचान जाए, उसके अगेंस्ट अपनी आर्मी खड़ी कर ले, ठीक है, जिसे हम बोलते हैं इम्यून सेल्स खड़ी कर ले, ठीक है, इम्यून सेल्स डेवलप कर ले हमारा शरीर उस पर्टिकुलर बैक्टीरिया वायरस के अगेंस्ट। देन फिर जैसे ही जब फुल पावर के साथ भी अगर वो वायरस बैक्टीरिया आता है ना, तो भी हमारा शरीर उसे झेल जाता है। थोड़ी बहुत प्रॉब्लम होगी भाई, बुखार आ जाएगा, लेकिन मेजर कोई इशू नहीं होगा, ठीक है। मेजर इशू में ये हो सकता है कि सडन डेथ हो जाए, लेकिन ये नहीं होगा, समझ रहे हो। अब वैक्सीन किस किस के अगेंस्ट अवेलेबल है? टेटनस के अगेंस्ट है, जो वो लगाते हैं हम टेटनस का इंजेक्शन लगवाते हैं, वो वैक्सीन ही है, समझ रहे हो। टेटनस का सबसे वीकेस्ट पार्ट है उस टेटनस के इंजेक्शन में, वो लगाया हमारा शरीर उसके अगेंस्ट दोबारा से वो बना लेगा। हर तीन महीने में लगवाना होता है टेटनस का इंजेक्शन, इस चीज़ का ध्यान रखना, ठीक है। बाकी वूपिंग कफ हो गया, ठीक है, ये डिफ्थेरिया हो गया, पोलियो हो गया, इनकी वैक्सीन लगती है और बचपन में लगी भी है। वैक्सीनेशन का सबसे बड़ा क्रेडिट किसको दिया जाता है? एडवर्ड जेनर को। 1796 में इन्होंने स्मॉल पॉक्स की वैक्सीन बनाई। कैसे बनाई हम फिर कभी डिस्कस करेंगे, पॉडकास्ट में मैं आपको सम बता दूंगा इन्होंने कैसे क्या किया। जब थोड़ा हिस्टोरिक पार्ट में हम जाएंगे ना साइंस साइंस के, तब मैं आपको बता दूंगा, ठीक है, समझ में आया। अब कुछ डिजीज़ हैं, उनको फैलाने वाले पैथोजेंस हो गए, डिजीज़ कौन सी है, वेक्टर क्या है एंड सिम्टम्स क्या है। जैसे मलेरिया प्रोटोजोआ है पैथोजन, ठीक है, वेक्टर फीमेल एनोफिलिस मॉस्किटो हो गए। होता क्या है, रिकरेंट फीवर होता है चिल्स के साथ, ठंड लग के साथ, ठंड के साथ बुखार आता है। टाइफाइड हो गया, साल्मोनेला टाइफी है, ठीक है।
बट इसका जो पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म वे, वेक्टर क्या है वो है कॉकरोच है। हाई फीवर हो सकता है, इंटेस्टिनल इन्फेक्शन है, दस्त वगैरह लगने लगते हैं, पेट में दर्द होने लगता है, ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। नेक्स्ट है एड्स। एड्स आपको पता ही है, एच आई वी इसका वायरस है। ये एक पर्टिकुलर Disease नहीं है, ये कलेक्शन है Disease का, इसमें कई सारी Disease होने लगती हैं, ठीक है। डेंगी, आपको क्या याद रखना है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्या है, मलेरिया का याद रख लेना, टाइफॉइड का, एड्स में आपसे पैथोजन पूछ लिया जा सकता है, सिम्टम नहीं पूछेंगे, लेकिन बाकी सब में आपसे पैथोजन, सिम्टम और वेक्टर पूछ लिए जा सकते हैं, ठीक है बच्चों। बाकी वॉर्म वगैरह में जैसे कि इंटेस्टिनल वॉर्म हो गया, स्टमक में दर्द होगा, काला जर में लेशमेनिया हो गया, ब्रेन फीवर बोलते हैं इसे, ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं। सो बच्चों ये सारी चीज़ें आपने नोट कर ली, समझ में आया कि नहीं आया जल्दी से बता दो। राउंड वॉर्म एक्सकेरिया, एस्केरिस लुम्ब्रिकॉइड हो गया, ठीक है। स्वाइन फ्लू वायरस के थ्रू होता है, पिग एंड ह्यूमन क्या है इसके होस्ट हैं और जो वेक्टर हैं ये है, ठीक है। होता क्या है जो फीवर होता है वो स्प्रेड कर जाता है। इबोला वायरस आपने सुना होगा, बर्ड फ्लू आपने सुना होगा, रिसेंट में सुर्खियों में रहा था बर्ड फ्लू, ठीक है। सो बच्चों आज के lecture में इतना ही, होपफुली आपको सब समझ आया होगा। अगर कोई डाउट है तो आप मुझे रीच आउट कर सकते हो डिस्कॉर्ड पर, टेलीग्राम पर, इंस्टाग्राम पर। lecture को लाइक शेयर कर दो अगर अभी तक नहीं किया है तो, सब्सक्राइब किया हो तो अच्छी बात है, नहीं किया है तो कर दो, अपनी ऑल्ट आईडी से भी कर दो एंड अपने फ्रेंड से भी बोल दो करने को। मिलते हैं अगले lecture में, तब तक के लिए धन्यवाद।